नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ONLINE Adda For Study channel पे। फिर से दोस्तों आप सभी के बीच हाजिर लेटेस्ट अपडेट के साथ में इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सर की घोषणा को लेकर, साथ में सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस अभ्यर्थी की नियुक्ति के बारे में और काउंसलिंग के आदेश को लेकर भी जो अपडेट है वो कवर करेंगे। चौंतीस हज़ार पदों को जोड़कर नई शिक्षक भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं। तो वन बाय वन सारी अपडेट हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। ऐसे में जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देखें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को अवश्य दबा लें। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि प्रदेश के अंदर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती काफ़ी लंबे समय से लंबित थी, लेकिन अंततः यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल रहा है कि पहले इकतीस हज़ार को नियुक्ति दे दी गई, उसके बाद से अगर बात करें तो सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस अभ्यर्थी हैं, वो भी अपनी नियुक्ति को लेकर खासा परेशान थे, धरना प्रदर्शन भी दिया, बहुत सारे TWITTER वार देखने के लिए मिले। लेकिन ऐसे में आप सभी को पता है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सर की तरफ से जो घोषणा है वो यहाँ पर कर दी गई है। हालांकि इससे पहले कई सारे आधिकारिक बयान हमें देखने के लिए मिले जिसके अंदर जानकारी दी गई कि जल्द सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस अभ्यर्थी को जो नियुक्ति है वो दी जाएगी, लेकिन ऐसे में अभ्यर्थी शासन आदेश का इंतजार कर रहे हैं। इसको लेकर अपडेट हम कवर करेंगे, साथ ही मुख्यमंत्री सर की घोषणा को बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दिखाना जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि बहुत सारी जानकारियाँ आप सभी को सोशल मीडिया के माध्यम से मिलती रहती हैं, जिसमें आए दिन तमाम दावे किए जाते हैं कि थोड़ी देर के अंदर चयन सूची आने वाली है, या फिर अगर बात करें शासन प्रशासन से पहले उनको जो अपडेट मिल जाती है। लेकिन बहुत सारे अभ्यर्थी मुझसे भी पूछते हुए दिखाई दे रहे थे कि सर क्या यहाँ पे चुनाव आयोग की जो मंजूरी है मिल चुकी है। इसके बारे में सोशल मीडिया पर जिस दिन आप सभी को पता है सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया था, उसके अगले दिन ही कह दिया गया था कि जो अनुमति है मिल गई है, लेकिन कहीं ना कहीं मामला वहीं पे अटका हुआ है। जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी तक आप लोगों का शासन आदेश यहाँ पर जारी नहीं हुआ है। लेकिन ऐसे में अगर बात करें जो काउंसलिंग के साथ में अगर आपकी नियुक्ति को लेकर बात की जाए, चुनाव आयोग की मंजूरी को लेकर यहाँ पर जानकारी आप सभी को देखने के लिए मिली है। इसी वजह से हमारी तरफ से भी आपको अभी तक कोई जानकारी नहीं दी गई थी कि यहाँ पे जो अनुमति है वो मिली है कि नहीं मिली है। अगर हम बात करें बेसिक शिक्षा विभाग के उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती को लेकर, जैसा कि आप सभी को पता है जो अभ्यर्थी बाकी रहेगा उनको दिसंबर के पहले सप्ताह के अंदर नियुक्ति पत्र बांटे जाएंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सर की तरफ से जो नियुक्ति पत्र है वो दिए जाएंगे। उसी क्रम में आप सभी के सामने जानकारी आ जाती है। फिलहाल चुनाव आयोग की अनुमति का जो इंतजार है वो किया जा रहा है। पिछले दो साल से आप सभी को बताएं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती कानूनी पेच के अंदर फंसी रही है, लेकिन ऐसे में मामला वही है जैसा कि आप लोग इंतजार करते हुए दिखाई दे रहे थे कि जल्द यहाँ पर शासन आदेश जारी होना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं कोई ऑथेंटिक सोर्स देखने के लिए नहीं मिली जिसके माध्यम से पता चलता कि यहाँ पे जो चुनाव आयोग की अनुमति मिली है कि नहीं मिली है। तो ऐसे में आज का दिन काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, जिसके अंदर आप सभी को यहाँ पे जो स्पष्टीकरण है वो देखने के लिए मिल जाएगा चुनाव आयोग की तरफ से, साथ में आपके शासन आदेश को लेकर भी। हालांकि यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिला है कि काउंसलिंग भी दिसंबर के पहले सप्ताह खिसक सकती है। इसको लेकर बहुत सारे अभ्यर्थी ने मुझे ये वाला स्क्रीनशॉट भी भेजा था, तो ऐसे में आप सभी को बताना चाहूँगा यहाँ पे जो जानकारी दी गई काउंसलिंग दिसंबर के पहले सप्ताह में खिसक सकती है, उसका रीज़न बिल्कुल भी उम्मीदें नहीं है दिखाई दे रही हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि आयोग की तरफ से तैयारियाँ शुरू कर दी गई हैं।
जैसे ही यहाँ पे आप सभी को अनुमति मिलेगी उसके बाद में शासन आदेश जारी होगा और कुछ ही घंटों के अंदर अंदर आप सभी को यहाँ पे चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी जो कि आप सभी की होंगी चयन सूची को लेकर। यहाँ पे जो आप सभी को बताया जाए कि आपकी जो काउंसलिंग है दिसंबर के पहले सप्ताह के अंदर जा सकती है। उनका कहना है कि जो चुनाव की आचार संहिता है वो तीन दिसंबर को हटेगी, इस वजह से यहाँ पे उनकी तरफ से कहा। लेकिन सरकार की तरफ से पहले से ही अनुमति मांगी गई, जल्द वहाँ से जो अपडेट है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगी और जैसी ही अपडेट आएगी उसके बाद में शासन आदेश भी जारी कर दिया जाएगा सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस छात्रों की नियुक्ति को लेकर। क्योंकि यहाँ पे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सर की तरफ से जो घोषणा है वो कर दी गई, जैसा कि आप लोग देख पाए सीएम योगी सर करेंगे नियुक्ति पत्रों का वितरण। उसी क्रम में आप सभी को यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाएगा कि दिसंबर के पहले सप्ताह के अंदर आपको नियुक्ति पत्र देखने के लिए मिलेंगे। मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये हफ्ता काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। अगर इसमें आपका जो सारा प्रोसेस कंप्लीट करवा लिया जाता है तो दिसंबर के पहले सप्ताह के अंदर ही आपको जो नियुक्ति पत्र है वो देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसा कि आप लोग यहाँ पे भी देख पा रहे हैं। छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे शिक्षकों को नियुक्ति पत्र मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सर की तरफ से दिए जाएंगे, घोषणा पहले ही हो चुकी है। तो ऐसे में जो भी अभ्यर्थी कहीं ना कहीं सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस के अंदर चयनित हैं उनको जल्द यहाँ से नियुक्ति पत्र मिलेंगे। लेकिन जैसा कि आप सभी को मैंने पहले ही कहा था कि आज अधिकारियों के साथ में जो मुलाकात है वो की जाएगी, उसके बाद में जानकारी लेने का प्रयास किया जाएगा कि आखिर सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस छात्रों की नियुक्ति में इतना समय क्यों लग रहा है, अभी तक क्यों शासन आदेश जारी नहीं हुआ है, क्या क्या अपडेट देखने के लिए मिल रही है चुनाव आयोग की तरफ से, और भी तमाम अपडेट को लेकर आप सभी को जानकारी यहाँ से प्रोवाइड करा दी जाएगी जैसी अधिकारियों के साथ में वार्ता होगी। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ पूरे तरीके से स्पष्ट हो जाती है कि सरकार की तरफ से जो आदेश है वो दे दिए गए सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस छात्रों की नियुक्ति को लेकर, लेकिन ऐसे में जो कुछ औपचारिकताएं करनी बाकी रह गई हैं, जैसे ही कंफर्म होगी उसके बाद में आप सभी के सामने शासनादेश आने की प्रबल संभावना है। आज के समय में आपको कुछ भी देखने के लिए मिल सकता है, मतलब कि आज की तारीख के अंदर आपको काफ़ी कुछ देखने के लिए मिलेगा। जो भी अपडेट होगी आप सभी को बता दी जाएगी। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जैसा कि आप सभी को पता है कि प्रदेश के अंदर और भी कई भर्तियां हैं जो कि आगामी समय के अंदर आपको देखने के लिए मिलने वाली हैं। उसी में से एक भर्ती है TGT-PGT 2020 को लेकर, जिसका आप सभी को पता है कि विज्ञापन आने के बाद में निरस्त कर दिया गया। रीज़न आप सभी जानते हैं कि तदस्थ शिक्षकों का मामला था, जीव विज्ञान के अभ्यर्थी को यहाँ पे शामिल नहीं किया गया था, लेकिन ऐसे में जो कंप्यूटर वाले अभ्यर्थी हैं उनको लेकर भी कोई फैसला नहीं हुआ। उनकी तरफ से मामला कोर्ट में ले जाने की तैयारियां की जा रही हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि जब तक विज्ञापन नहीं आ जाता तब तक चैलेंज नहीं किया जाएगा, तो ऐसे में इंतजार है। लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए नए विज्ञापन के अंदर क्या-क्या बदलाव होंगे, पहला बदलाव तो ये आपको देखने के लिए मिलेगा कि आगामी समय के अंदर बायोलॉजी के जो अभ्यर्थी हैं उनको शामिल कर लिया जाएगा। दूसरे बदलाव की अगर हम बात करें तो ये है कि आगामी समय के अंदर पदों की संख्या बढ़ सकती है, लेकिन अभ्यर्थी चाहते हैं कि चौंतीस हज़ार पदों को जोड़कर नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो यहाँ पर जारी किया जाए।
जैसा कि दोस्तों आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जब आदेश आया था तो मैंने भी आप सभी को कहा था कि जो चौंतीस हज़ार पदों पर लगभग अगर बात करें प्रदेश के अंदर तदस्थ शिक्षकों की जो संख्या है वो चौंतीस हज़ार के आसपास है। तो TGT-PGT 2020 के विज्ञापन के अंदर चौंतीस हज़ार पदों को जोड़ने की मांग यहाँ पर रखी गई है। अभ्यर्थियों की तरफ से तदस्थ शिक्षकों के मामले को सुप्रीम कोर्ट के पारित आदेश के तहत खत्म हो रहे तकरीबन चौंतीस हज़ार पदों को पूर्व में चयन बोर्ड को चालीस हज़ार अधियाचन प्राप्त हुए थे, जैसा कि आप सभी को बताएं। बाद में टास्क फोर्स का गठन किया गया और पदों की संख्या लगभग आप सभी के सामने देखने के लिए मिली पंद्रह हज़ार। दूसरी तरफ आप सभी को पता है कि जीव विज्ञान कंप्यूटर शिक्षकों के पदों को कोई विज्ञापन जोड़ने की जो मांग है वो भी उठाई, लेकिन चयन बोर्ड के द्वारा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो आदेश दिया गया था उसकी अवहेलना करते हुए तमाम यहाँ पर विसंगतियों के चलते विज्ञापन जारी हुआ। अंत में आप सभी को पता है कि विज्ञापन निरस्त करना पड़ा, जो कि अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी ज़्यादा दुखद है। पिछले चार साल से अभ्यर्थी कहीं ना कहीं नई शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे थे। ऐसे में कहीं ना कहीं सवाल उठते हैं अधिकारियों की योग्यता को लेकर, लेकिन ऐसे में अब अभ्यर्थी चाहते हैं कि जब विज्ञापन निरस्त कर दिया गया है तो कहीं ना कहीं इस मामले को लेकर जो तदस्थ शिक्षक इस भर्ती के अंदर शामिल हो रहे हैं उनको वेटेज दिया जाएगा। वेटेज देने के साथ ही उनका यहाँ पर चयन होने की कहीं ना कहीं उम्मीदें और बढ़ जाएंगी और पदों की संख्या पूरे तरीके से पंद्रह हज़ार है। तो यहाँ पे जो TGT-PGT शिक्षक भर्ती आने वाली है, विज्ञापन जारी होने वाला है, जिसके बारे में लगभग 10 से 15 दिन आप सभी को और इंतजार करना पड़ेगा। तो चयन बोर्ड से लगातार जो मांगे वो रखी जा रही है कि कंप्यूटर जीव विज्ञान को शामिल करते हुए चौंतीस हज़ार पदों को जोड़ने की जो मांग है वो रखी गई है। हालांकि अभी तक जीव विज्ञान की पदों को लेकर कोई भी जानकारी नहीं निकली है कितनी पदों की संख्या होगी, लेकिन ये तो तय है कि आगामी समय के अंदर जीव विज्ञान को शामिल किया जाएगा। साथ ही अगर चौंतीस हज़ार पदों को भी जोड़ दिया जाता है तो एक बड़ी भर्ती आप सभी को यहाँ पर देखने के लिए मिल सकती है, जो कि चयन बोर्ड की तरफ से होगी। लेकिन ये होगा कि नहीं होगा अभी थोड़ा मुश्किल है। लगातार अभ्यर्थी अपनी मांगों को लेकर चयन बोर्ड से मुलाकात करने की जो कोशिश है वो की जा रही है। जो भी अपडेट निकलेगी लगातार आप सभी को ONLINE ADDA FOR STUDY channel के माध्यम से मिलती रहेगी। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.